सेम हो। यहाँ पर ए सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मास नंबर को। जेड सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एटॉमिक नंबर को। तो ए सिंबल जो हम लोग का है ये मास नंबर का है, ठीक है ना, और जेड सिंबल किसका है हम लोग का, तो एटॉमिक नंबर का है, जेड सिंबल एटॉमिक नंबर का। तो ए माइनस टू जेड की वैल्यू जहाँ सेम होती है वैसे ही एटम्स को हम लोग क्या बोलते हैं, Isodiaphers. तो हम लोग इसको अब एग्जाम्पल से समझते हैं डिटेल में, ठीक है ना, डिटेल में एग्जाम्पल से समझते हैं। Copper 29 65, chromium 24 55। तो ए माइनस जेड का वैल्यू निकाला जाए, ठीक है ना, A minus two Z, A minus two Z का वैल्यू पहले हम लोग चलते हैं कॉपर में, copper 65, A minus two into Z का वैल्यू, तो ए कितना, मास नंबर कितना है 65 माइनस टू इंटू जेड, तो हम लोग का जेड कितना 29, ठीक है ना, तो ये 29, तो टू इंटू ट्वेंटी नाइन ये कितना हो गया हम लोग का 58, 58 इक्वल टू कितना आ गया हम लोग का 7, ठीक है ना, 7 आ गया, ठीक है ना। क्रोमियम में चलते हैं, क्रोमियम में हम लोग निकालें 24 55, 24 और 55, तो A minus two into Z, A minus two into Z, तो हम लोग का मास नंबर कितना है 55 minus two into atomic number, atomic number कितना तो 24, तो 24 इंटू टू कितना हो गया 48 हो गया, तो ये हम लोग का 48, 55 माइनस 48 7। तो यहाँ इन दोनों एटम्स में, कॉपर एटम में भी और क्रोमियम एटम में भी ए माइनस टू जेड का वैल्यू कितना आ रहा है, 7 आ रहा है, तो इनको हम लोग क्या बोलेंगे, Isodiaphers बोलेंगे। लेकिन मन में हम लोग, हम लोग के मन में एक सवाल आएगा कि सर ये ए माइनस टू जेड का मतलब है क्या, ठीक है ना, ये बतला क्या रहा है, ठीक है ना। ठीक है, वो तो डिफिनीशन था दिया हुआ, ए माइनस टू जेड की वैल्यू सेम होनी चाहिए तो उसको Isodiaphers कहते हैं। तो ए माइनस टू जेड कैसे निकालना है वो भी समझ गए, दोनों केसेस में 7 आया है तो ये बतला क्या रहा है, तो हम लोग थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि ये ए माइनस टू जेड क्या बतला रहा है, ठीक है ना। तो ये जो दो एटम्स दिए गए हैं कॉपर और क्रोमियम के, ठीक है ना, तो थोड़ा हम लोग प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की संख्या निकालें कि यहाँ पर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की संख्या है कितनी, ठीक है ना, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की संख्या कितनी है वो निकालें, तब चीज़ें और क्लियर होगा।
Number of neutrons, number of protons, number of protons, number of protons, number of protons कितने के बराबर, तो एटॉमिक नंबर के बराबर। तो यहाँ एटॉमिक नंबर 29, प्रोटॉन की संख्या 29 आएगी। यहाँ पर एटॉमिक नंबर कितना हम लोग का 24, प्रोटॉन की संख्या 20 आ जाएगा। अब न्यूट्रॉन पर आ जाए तो mass number minus atomic number, तो यहाँ पर हम लोग के कितना आ जाएगा, तो 36। और यहाँ पर mass number minus atomic number कितने आ गए, 31, ठीक है ना। तो यहाँ कॉपर के न्यूक्लियस में 36 प्रोटॉन, 29 न्यूट्रॉन, क्रोमियम के न्यूक्लियस में 31 प्रोटॉन, सॉरी 31 न्यूट्रॉन और 24 प्रोटॉन। तो थोड़ा चेक करें, ठीक है ना, यहाँ कॉपर के न्यूक्लियस में कितने न्यूट्रॉन ज्यादा हैं प्रोटॉन से, ठीक है ना। तो number of excess neutron, excess neutron कितने ज्यादा हैं, ठीक है ना। तो 36 न्यूट्रॉन है, 29 प्रोटॉन है, तो 7 न्यूट्रॉन ज्यादा है। तो यहाँ कॉपर के न्यूक्लियस में 7 न्यूट्रॉन्स प्रोटॉन से ज्यादा है, ठीक है ना। यहाँ 31 न्यूट्रॉन, 24 प्रोटॉन, तो अगर क्रोमियम के न्यूक्लियस में पूछा जाए न्यूट्रॉन्स की संख्या प्रोटॉन की संख्या से कितनी ज़्यादा है, तो 7 ज़्यादा है। बड़ा अमेजिंग फैक्ट आ रहा है, ठीक है ना। यही हम लोग का ए माइनस टू जेड आया था, ठीक है ना। तो दूसरे तरीके से, ठीक है ना, Isodiaphers वैसे स्पेसीज वैसे एटम्स को कहते हैं जिनके न्यूक्लियस में नंबर ऑफ एक्सेस न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है ना। नंबर ऑफ एक्सेस न्यूट्रॉन्स बराबर हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Isodiaphers कहते हैं, ठीक है ना। तो note, Isodiaphers, isodiaphers have, have same number of excess neutrons, same number of excess neutrons in their nucleus, in their nucleus. और भी हम लोग डिटेल से समझे, same number of excess neutrons, ठीक है ना। तो आइसोडायफर उसको कहते हैं जिनकी ए माइनस टू जेड की वैल्यू क्या हो, सेम हो, ठीक है ना। ए माइनस टू जेड की वैल्यू सेम, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, तो इसको हम लोग A minus Z minus Z कर कर भी लिख सकते हैं। तो A minus two Z equal to A minus Z minus Z आ गया, ठीक है ना। अब कुछ याद करिए, ये जेड, ये जेड हम लोग का एटॉमिक नंबर किसके बराबर होता है, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के बराबर होते हैं, ठीक है ना।
और ए माइनस जेड, ये ए माइनस जेड किसके बराबर है, तो ये नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स के बराबर है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स के बराबर है, ठीक है ना। तो therefore A minus two Z equal to A minus two Z equal to क्या हुआ, number of neutrons minus number of protons, ठीक है ना। और अभी हम लोग का जो एग्जाम्पल था उस एग्जाम्पल में आइए, दोनों एग्जाम्पल में कॉपर में 36 न्यूट्रॉन 29 प्रोटॉन, ठीक है ना। क्रोमियम में, क्रोमियम में हम लोग का 31 न्यूट्रॉन 24 प्रोटॉन, कितने आए थे, तो माइनस माइनस ये भी सेवन ये भी सेवन आया था, ठीक है ना। तो ये न्यूट्रॉन की संख्या माइनस प्रोटॉन की संख्या, तो न्यूट्रॉन की संख्या में प्रोटॉन की संख्या को सब्सट्रैक्ट कर दे तो जो निकल कर आया वो क्या निकल कर आया था, एक्सेस न्यूट्रॉन्स, ठीक है ना। तो ये number of neutrons minus number of protons, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, तो number of excess neutrons, number of excess neutrons, ठीक है ना। तो इसको भी याद रखना है। तो आज का क्लास हम लोग यहीं पर वाइंड अप करते हैं, लेकिन वाइंड अप करने से पहले हम लोग सारा शुरू से जो पढ़े थे Isotopes, Isobar, isotone, isoelectronic, Isosters और Isodiaphers, इनको हम लोग एक बार शॉर्ट में, ब्रीफ में बिल्कुल रिवाइज कर लेते हैं। हम लोग इन सब टर्म्स को ब्रीफ में रिवाइज करें। आइसो वर्ड का मतलब क्या होता है, सेम। Isotopes क्या सेम होगा, तो एटॉमिक नंबर सेम होगा, एटॉमिक नंबर, ठीक है ना। Isobar क्या सेम होगा, तो यहाँ मास नंबर सेम होगा, सेम मास नंबर। Isotones क्या सेम होगा, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम होगा। आइसोइलेक्ट्रॉनिक क्या सेम होगा, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम होगा। Isosters क्या सेम होगा, तो number of atoms and number of electrons दोनों सेम होंगे। और Isodiaphers क्या सेम होगा, A minus two Z same होगा, या दूसरे तरीके से बोला जाए क्या सेम होगा, तो नंबर ऑफ एक्सेस न्यूट्रॉन्स क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है ना। तो Isodiaphers को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, वैसे एटम्स जिसके न्यूक्लियस में एक्सेस न्यूट्रॉन की संख्या बराबर हो उनको हम लोग क्या बोलते हैं, Isodiaphers कहते हैं। तो आज का क्लास यहीं पर हम लोग खत्म करते हैं। अगले क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे उस टॉपिक का नाम मैं दे दे रहा हूं, ठीक है ना, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और नेक्स्ट क्लास में जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों जगह पूछा जाता है, जेईई मेंस, जेईई एडवांस या नीट में, ठीक है ना।
नीट की बात करें या जेई मेंस की बात करें या जेई एडवांस की बात करें, जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो एग्जाम में केमिस्ट्री में भी पूछा जाता है और फिजिक्स में भी पूछा जाता है। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको आप लोग एक बार ज़रूर देखेगा उस वीडियो को। नेक्स्ट क्लास का जो हम लोग का टॉपिक है वो है सिग्निफिकेंट फिगर्स, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसी टॉपिक को लेंगे और पूरा टॉपिक एक ही क्लास में, एक से दो क्लास में इसको हम लोग क्या करेंगे, कवर करेंगे, ठीक है ना। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये टॉपिक हम लोग का नीट में, नीट, जेई मेंस और एडवांस, जेई मेंस और एडवांस दोनों जगह, ये केमिस्ट्री में भी एंड फिजिक्स दोनों जगह पूछा जाता है, ठीक है ना, दोनों जगह पूछा जाता है। तो हम लोग वेट करते हैं अगले क्लास के लिए सिग्निफिकेंट फिगर्स।